सुनने में भले ही अजीब सा लगे, लेकिन उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले में हत्याहरण तीर्थ स्थल मौजूद है। यह तीर्थ स्थल संडीला तहसील के पवित्र नैमिषारण्य परिक्रमा स्थल में स्थित है। प्रदेश की राजधानी लखनऊ से करीब डेढ़ सौ किलोमीटर दूर बनाए गए इस तीर्थ का संबंध त्रेता युग से है। मान्यता है कि प्रभु श्री राम ने जब रावण का वध किया तो उसके कुछ दिन बाद यहाँ ब्रह्म हत्या के दोष से मुक्त होने आए थे। उन्होंने यहाँ मौजूद तालाब में स्नान किया था। सदियों पुराने मौजूद मंदिर तो वर्तमान में नहीं है, लेकिन इस तीर्थ का जीर्णोद्धार अट्ठाईस मई को श्रीमती जनक किशोरी देवी पत्नी स्वर्गीय ठाकुर जगन्नाथ सिंह सपुत्र ठाकुर शंकर सिंह रईस की याद में कराया गया था। जगन्नाथ सिंह काकूपुर के जमींदार थे। शिव पुराण में हत्याहरण तीर्थ के बारे में एक रोचक प्रसंग मिलता है। यह कहानी सतयुग की है। एक बार माता पार्वती के साथ भगवान शिव अरण्य जंगल की खोज में निकले और वह नैमिषारण्य में रुके। यह एक सुंदर वन था। शिव यहाँ तप करने लगे। माता पार्वती जंगल में भ्रमण कर रही थी, तभी उनको प्यास लगी। आसपास जल भी नहीं था। ऐसे विषम परिस्थितियों में उन्होंने देवताओं से जल लाने का आग्रह किया। तब भगवान सूर्य कमंडल में जल लेकर उपस्थित हुए। तब माता पार्वती जलपान कर रही थी। तब उस समय कमंडल से कुछ बूंदें धरती पर गिर गई। वहां एक जलकुंड बन गया। जब शिव पार्वती उस स्थान से जाने लगे तब शिव ने इस जलकुंड का नाम प्रभासकर क्षेत्र रखा। त्रेता युग में यही वह जगह थी जहां श्री राम ने ब्रह्म हत्या के पाप से मुक्त होने के लिए स्नान किया था। उन्होंने कहा कि इस तीर्थ में जो भी ब्रह्म हत्या के पाप से पीड़ित व्यक्ति स्नान करेगा वह इस दोष से मुक्त हो जाएगा। तब से यह तीर्थ हत्या हरण के रूप में प्रसिद्ध हो गया। हत्याहरण तीर्थ कमेटी के अध्यक्ष व पुजारी राकेश कुमार पांडे के अनुसार तीन बड़ी मान्यताएं हैं, जिसमें भगवान शिव और ब्रह्मा जी के बाद श्री राम का जिक्र है। हत्याहरण के पूरे मामले की जानकारी मंदिर के पुजारी व तीर्थ कमेटी के अध्यक्ष क्या दे रहे हैं, आप खुद सुनिए उनकी जुबानी।
देखिए, जहाँ पर आप आए हैं इस पावन स्थल का नाम पापमोच हत्याहरण तीर्थ है। इसके पूर्वोत इसके तीन नाम पड़े हैं। सर्वप्रथम नाम इसका प्रभास्कर कुंड पड़ा है, द्वितीय नाम इसका ब्रह्मकुंड हुआ है, तीसरा वर्तमान नाम पापमोच हत्याहरण हुआ है। युग युग की कथाएं हैं।
और कथा नाना पुराण निगमागम सम्मतम यद, नाना पुराण से उद्गत है। सर्वप्रथम यहाँ पर शिव माँ पार्वती तपस्या करने आए हैं। तपस्या करने माता पार्वती जी को प्यास लगी है। उस प्यास में इतना व्याकुल हो गए हैं कि भगवान शिव को क्रोध करना पड़ा। उस क्रोध में सभी नक्षत्र आकर के, गंधर्व आकर के, देवता यक्ष आकर के प्रार्थना करने लगे। उसमें सूर्य भगवान ने कहा, नाथ क्यों आप क्रोध कर रहे हैं? बोले, मेरा अर्धांग नष्ट हुआ जा रहा है, हमको जल की आवश्यकता है। तो भगवान सूर्य नारायण ने सर्वप्रथम भगवान शिव के कमंडल को में जल भर दिया। उस जल से माँ पार्वती ने आचमन किया और आचमन करने से तदुपरांत स्नान किया। उमा सहित स्नान ही कीन्हा, तहाँ एक कुंड प्रकट कर देना। उमा भवानी शिव शंकर समेत स्नान किया। स्नान करने से जल निचले गड्ढे में भर गया। तब भगवान शिव की तपस्या पूरी हो गई तो कैलाश पर्वत पर जाने लगे। तो माता जी ने प्रश्न कर दिया कि हे नाथ, ये जल त्यों का त्यों भरा हुआ है, कारण क्या है? तो भगवान शिव ने कहा कि यह जल कभी सूखेगा नहीं, हमेशा बना रहेगा। तो बोले, इसका कुछ नाम रख देते हैं, जो करता है उसी के नाम से नाम रखा जाता है। तो सूर्य भगवान का नाम प्रभास्कर भी है पर्यायवाची शब्द में, तो इसका नाम प्रभास्कर कुंड रख दिया गया। लिखा है चौपाई के माध्यम से कि भाद्र शुक्ल सप्तम रविवारा, तीर्थ प्रभास्कर भावतारा। भादव का महीना था, शुक्ल पक्ष था, सप्तमी तिथि, दिन रविवार था। आज भी उसी के उपलक्ष्य में हिंदी माह में हर वर्ष भादव के महीने में हर रविवार को मेला यहाँ पर लगता है। तो इस प्रकार से सर्वप्रथम इसका नाम प्रभास्कर कुंड पड़ा। द्वितीय नाम इसका ब्रह्म कुंड हुआ। एक बार ब्रह्मा जी को मानसिक पातक लग गया। शयन कक्ष में उनकी कन्या लेटी हुई थी। उन्होंने समझा हमारी पत्नी लेटी हुई है। वो हाथ जोड़ करके खड़ी हो गई। खड़ी होने पर ब्रह्मा जी को ग्लानि हो गई। आत्मग्लानि हो जाने से आभा मंडल की कांति क्षीण हो गई। और ये बात जो है रात भर नींद नहीं आई। अपनी सभा में कहा जा करके, तो सभा में वहाँ ऋषिमंडल तो था, उन्होंने कहा कि आपको पाप लगा, इसका प्रायश्चित करना चाहिए। तो बोले क्या उपाय है? तो ऋषियों ने बताया कि आप जाकर के तीर्थ यात्रा करें, जहाँ से आपकी ये आत्मग्लानि दूर हो जाए, समझ लेना मेरा पाप रहित हो गए हैं। यहाँ आए हैं इस प्रभास्कर कुंड में भगवान ब्रह्मा द्वापर युग में आकर के यहाँ पर स्नान किया तो उनका दिव्य स्वरूप हो गया। आभा मंडल की जो कांति थी, स्वरूप था, वो वास्तविक पुनः वापस आ गया। उस युग में उनके ब्रह्मा जी के मुखारबिंद से इसका नाम ब्रह्मकुंड पड़ा।
त्रेता में भगवान श्री राम को ब्रह्म दोष लगा। तृतीय नाम जो इसका पाप मोच वर्तमान में जो चल रहा है, पाप मोच हत्याहरण। भगवान श्री राम जी ने जब यज्ञ का अनुष्ठान किया, यज्ञ में गौ ब्राह्मणों ने इनकार कर दिया, तो कुलगुरु वशिष्ठ जी से भगवान श्री राम कहने लगे, हे गुरुदेव क्या कारण है? गुरुदेव ने कहा आपको ब्रह्म दोष लगा है। बोला कैसे? रणस्थल, युद्ध स्थल, क्रीड़ा स्थल में कोई किसी को हरा दे, पराजय दे दे तो कोई किसी प्रकार का पाप नहीं होता है। बोले नहीं, आप मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जी हैं, आप मर्यादा ब्राह्मणों की नहीं करेंगे, गौ को नहीं करेंगे <clears throat> तो कैसे क्या होगा, इसलिए आपको पाप लगा। बोले कोई प्रमाण है? बोले हाँ प्रमाण। आप दाहिने हाथ की गदेली देखिए जिसमें अंदर कालकंटक स्याही बाल उगाया है। लखे हाथ जब स्याही बारा तब रघुवंश मणि बेचारा। भगवान श्री राम ने दाहिने हाथ की गदेली देखी जिसमें स्याही का बाल उगा हुआ था। गुरुदेव के चरणों में पड़ गए, इसका निदान कैसे हो, निवारण कैसे हो, उद्धारण कैसे हो? भगवान वशिष्ठ जी ने भगवान से कहा कि आप तीर्थ यात्रा करिए, क्योंकि नैमिष दूसरा नहीं है। पंचकोशे प्रमाणे चाहे इस नैमिष मंडले, इस नैमिषारण्य क्षेत्र के अंतर्गत उनके पूर्वज भी आए हैं, जैसे राजा मन शतरूपा और दधीच जी। तो उन्होंने कहा तपोस्थली कही गई है, क्योंकि संसार में तपोस्थली, भोग स्थली और जोग स्थली, तपोस्थली नैमिषारण्य कहा गया। यहाँ आकर के भगवान श्री राम सीता लखन समेत जब आए हैं नैमिषारण्य से चौरासी कोसी जो परिक्रमा उठता है वो तृतीया वाले दिन यहाँ आए हैं जब, तो गऊ का दान दिया है। गऊ का दान देते हुए वो कालकंटक का निशान जाता रहा। भगवान श्री राम ने अपने भाई और अपनी पत्नी सीता माँ को दिखाया, देखिए गुरु ने कहा था जहाँ दूर हो जाए समझ लेना पाप रहित हो गए। बोले हाँ भैया बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, यहाँ से आपका स्याही बाल छूट गया है। तो माँ सीता ने कहा कि आगे कलयुग आने वाला है, इसका कुछ नाम कर दो जिससे कलयुग में उद्धारण हो जाए। <clears throat> तो इसका नाम पाप मोच हत्याहरण भगवान श्री राम ने मुखारबिंद से रखा गया है। फाल्गुन शुक्ल तीज रविवारा आवत भे अवधेश कुमारा, इस प्रकार से इसका नाम पाप मोच हत्याहरण पड़ा है। और लिखा हुआ है हत्याहरम निखिलम पापम त्रिशक्ति समन्वतः त्रिह पापम विमोचेते शरणम ते आगतः। जो व्यक्ति इनकी सन्निधि में आ जाते हैं, शरण में आ जाते हैं, तीनों प्रकार के पाप मनसा वाचा कर्मणा से मुक्त हो जाते हैं। और ब्रह्मा विष्णु और शिव तीनों शक्तियों का यहाँ आगमन हुआ है, ऐसा यहाँ का वृत्तांत है। बोले शिव शंकर भगवान की जय, बोले श्री राम भगवान की जय, ब्रह्मेश्वर महादेव की जय, हनुमंत लाल की जय। इतनी ही कथा है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें।
धन्यवाद।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.